Hello friends, hope you are doing good. Today we are going to see second part of Religion in Ancient India. This lecture is presented to you by me, Priyadarshna Jain. Let's see unorthodox religions. पिछले लेक्चर में हमने देखा था हिंदुइज्म के सारे सेक्ट्स, फिर हमने ये देखा था कि वहाँ पे हिंदुइज्म की छह फिलॉसफीज थी। उनके अलावा कुछ ऐसी फिलॉसफीज थी जो कि अनऑर्थोडॉक्स होती हैं, जो कि कर्मा में और वेदों की अथॉरिटी में बिलीव नहीं करती हैं। तो एक ऐसी फिलॉसफी हमने देखी थी चारवाहक स्कूल, जो कि ब्रह्म की अथॉरिटी में बिलीव नहीं करते, वेदों की अथॉरिटी में बिलीव नहीं करते। और उसके बाद ऐसी दो और फिलॉसफीज हैं जो कि रिलीजन के फॉर्म में हैं। Charvaka school is a school of philosophy, Jainism और बुद्धिज्म जो हैं वो रिलीजन के फॉर्म में प्रैक्टिस किए जाते हैं, इसलिए इन दोनों को हम अलग से पढ़ते हैं। ये भी हेटेरोडॉक्स फिलॉसफीज हैं, ब्रह्मा की अथॉरिटी में बिलीव नहीं करते हैं, दोनों वेदों में बिलीव नहीं करते हैं, लेकिन दोनों रीबर्थ में बिलीव करते हैं और दोनों कर्मा थ्योरी में भी बिलीव करते हैं। Incarnation theory of Hinduism was rejected by both, जो कि हम कहते हैं इनकारनेशन थ्योरी मतलब जितने भी भगवान, अ, धरती पर होते हैं सब विष्णु का अवतार होते हैं। ऐसी थ्योरी दोनों धर्मों ने रिजेक्ट करी दसवीं शताब्दी से पहले, लेकिन उसके एंड तक बुद्धिज्म जो था उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि, अ, बुद्ध जो है वो विष्णु भगवान का अवतार हैं, but Jainism has never accepted this concept of incarnation. तो अब जैनिज्म एक मात्र ऐसा धर्म है जहां पे इनकारनेशन में कोई बिलीव नहीं है। दोनों अहिंसा, पीस, कंपैशन, इन सब में बिलीव करते हैं। Both of them, uh, were oppose to animal sacrifices, दोनों एनिमल सेक्रीफाइसेस की, uh, को अपोज करते हैं। जहां पर बात अहिंसा की आती है तो जैनिज्म जो है वो ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाता है बुद्धिज्म से। तो both of them admitted disciples from all caste and from both sex. तो ये एक इंपॉर्टेंट है कि, अ, सारी कास्ट से, अ, वहां पे लोग होते हैं, और जो बुद्ध का संघ है और महावीर का संघ है, दोनों संघ में सारी कास्ट के लोग होते थे। तो कास्ट सिस्टम में दोनों धर्म बिलीव नहीं करते, और वहां पे वुमेन भी, अ, संघ का हिस्सा हमेशा रहती थी। अब, अ, डिफरेंसेस की अगर हम बात करें तो जैनिज्म के अंदर सीवियरेस्ट पिनांसेस मतलब त्याग को महत्व बहुत ज्यादा दिया गया है, बुद्धिज्म में इतना नहीं दिया गया है। एक चीज हमने ऑलरेडी देखी कि अहिंसा जो है जैनिज्म में ज्यादा स्ट्रिक्ट है, माइक्रो है एक्चुअली, इसे हम कहते हैं माइक्रो अहिंसा, जैनिज्म में फॉलो होती है। और टेक्स्ट की बात करें तो जो जैन टेक्स्ट हैं वो संस्कृत में है, प्राकृत में है, जबकि बुद्धों ने, अ, जो लैंग्वेज को यूज किया वो है पाली। तो गौतम बुद्ध के जो सरमन होते थे पाली में होते थे, और जैन तीर्थंकरों की, अ, जिसे, अ, जो टीचिंग होती थी जिसे वो देशना कहते हैं, वो देशना, अ, संस्कृत और प्राकृत में होती थी, मेनली प्राकृत में होती थी, क्योंकि कॉमन मैन तक पहुंचने के लिए प्राकृत वाज अ लैंग्वेज, और महावीर स्वामी ने प्राकृत लैंग्वेज का ही यूज किया है। Buddhist do not believe in existence of soul where Jainism believes. इसमें भी थोड़ा सा, अ, वो है कि बुद्धिज्म के सेक्ट में अलग-अलग मान्यताएं हैं, अभी हम देखेंगे आगे। मोटा मोटा अगर देखें तो Buddhism do not believe in the existence of soul, और जैनिज्म जो है वो आत्मा के अस्तित्व में बिलीव करता है।
फिर हम ओरिजिन ऑफ जैनिज्म, जैनिज्म से स्टार्ट करते हैं। जैनिज्म जो है बहुत एंशिएंट रिलीजन है। बहुत सारे स्कॉलर्स का मानना है कि जितना पुराना वैदिक रिलीजन है उतना ही पुराना जैन रिलीजन है। तो इसके जो वो है प्रमाण है वो कुछ ट्रेस किए गए हैं बहुत ओल्ड तक। यहाँ तक कि कुछ इतिहासकारों का ये मानना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी शायद जैन पीपल हैड सर्वाइव्ड। तो these are some beliefs जो कि डिफरेंट हैं ओरिजिन को लेकर। Jain tradition is a succession of great teachers और तीर्थंकर्स। वहाँ पे 24 तीर्थंकर होते हैं। तीर्थंकर वो होते हैं जिन्हें हम टीचर कहते हैं, जो कि पाथ दिखाते हैं, जो आपको रास्ता दिखाता है, जो आपको पढ़ाता है, वो तीर्थंकर कहलाते हैं। फिर जो लास्ट तीर्थंकर थे वो है वर्धमान महावीर। उनकी टीचिंग्स जो है वो बहुत वो फेमस है वर्धमान महावीर की। और first Tirthankar is believe to be Rishabh Dev, जिन्हें ऋषभनाथ भी कहते हैं। तो twenty third Tirthankara was Parshvanath, was born in Varanasi. और पार्श्वनाथ का जो पीरियड है वो एट्थ और सेवन्थ सेंचुरी बीसी का माना जाता है। महावीर का पीरियड सिक्स्थ सेंचुरी बीसी वाला पीरियड है। All the Tirthankaras were Kshatriya by birth, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सारे तीर्थंकर क्षत्रिय कास्ट के, क्षत्रिय जो वर्ण है उसके अंदर जन्म लेते हैं। और ये 24 तीर्थंकर टाइम to टाइम अर्थ पे अपीयर होते हैं और इनकी पूजा की जाती है कुछ एट्रीब्यूट्स को सिंबलाइज करने के लिए, इंसान को नहीं। मतलब ह्यूमन के फॉर्म में हम इसे नहीं पूज रहे हैं, हम इसे ह्यूमन के फॉर्म में अगर पूज रहे हैं तो इसलिए पूज रहे हैं कि they had some attributes which have to be worshipped. तो ये, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि ह्यूमन को पूजा नहीं कर रहे हैं, उसके एट्रीब्यूट्स की पूजा हो रही है। तो this is important in Jainism. Tirthankar की अगर हम डेफिनेशन देखें तो it is an ultimate developed state of the soul which means a teacher who makes a ford और which shows the path. तो it is a pure developed state of soul. आत्मा की सबसे ज्यादा शुद्ध स्थिति तीर्थंकर होती है। Tirthankar is not an incarnation of God, he is an ordinary soul that is born as a human and attains the states as a result of intense practice of penance, equanimity and meditation. By, by his deeds he attained Tirthankarhood. तो तीर्थंकर जो है वो किसी भी भगवान का अवतार नहीं है, अपने आप में एक ह्यूमन बीइंग है, एक ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग है, लेकिन वो इतना ज्यादा सुप्रीम पावर अचीव करते हैं उनके त्याग, तपस्या और मेडिटेशन से। तो this is the concept of Jainism. अब हम वर्धमान महावीर की बात करते हैं। वर्धमान महावीर का जन्म जो है वो माना जाता है 599 बीसी का। कुंडल ग्राम है वैशाली के पास में, वहां पर। He left all the worldly pleasures at age of thirty, thirty की एज में उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था in order to live an ascetic life. और फिर महावीर जो है उनको बाद में महावीर कहा गया, पहले उनका नाम जो था वो वर्धमान था, इसलिए हम उन्हें वर्धमान महावीर कहते हैं। तो उनके फादर का नाम था Siddharth and mother's name was Trishala. His father was head of Jnatrika clan.
जिसको प्राकृत में नाटा भी कहते हैं इसी क्लान को। उनकी जो मदर है उनका नाम त्रिशला था and she was sister of Licchavi chief Chetaka. तो लिच्छवी क्लान को ये बिलोंग करती थी और उसके राजा हुआ करते थे चेटक। तो चेटक की सेवन सिस्टर्स थी and one of the sister was Trishala. और चेतक चेटक की एक बेटी थी जिसकी शादी हरियाणा किंग बिंबिसार से हुई थी। तो this is this all of the stories about Mahavir. Mahavir की गोत्र जो है वो कश्यप गोत्र कही जाती है। After thirteen years of penance he attained the highest spiritual knowledge called Keval Gyan. तो Keval Gyan is the highest spiritual knowledge जिसे हम कहते हैं ओमनीसेंट, मतलब के ओमनीसेंट का मतलब होता है जिसे सब कुछ पता होता है। तो केवल ज्ञानी का मतलब है the person who is omniscient, who knows everything. Mahavir attained this as Jimbika Gram village under a sal tree. जब उनकी एज 42 थी तब उन्हें ये अटेंड हुआ। This is called Kaivalya, इसे कहते हैं कैवल्य। और after attaining this he become Kevali. So उसके बाद जो महावीर थे फिर उनको महावीर जिन, जिन, जिनेन्द्र और निर्गंथ और केवलिन इन सारे नामों से बुलाया जाने लगा। तो these all और सिग्निफाइज the same thing. और उसके बाद उन्होंने 30 साल तक अपनी टीचिंग्स दी। उनकी जो प्रवचन थे वो 30 साल तक होते थे। और वहाँ से उस, उन्होंने फिर बाद में निर्वाण अटेन किया पावापुरी के अंदर। Pavapuri is a place in Raj, near Rajgir Bihar. And 72 की एज में इन्होंने निर्वाण अटेंड किया। He strongly believed in the importance of celibacy और ब्रह्मचर्य। तो एक चीज हमें यहाँ पे नोट करनी है कि तीर्थंकर जितने भी हुए जैन धर्म के, वो टाइम टाइम पे आते हैं, अपनी टीचिंग्स देते हैं, फिर उस एज में वो टीचिंग चलती है। तो 24 तीर्थंकर ऐसे होते हैं। तो जब पार्श्वनाथ आए तब तक उन्होंने काफी सारे नियम वगैरह बताए, लेकिन ब्रह्मचर्य पे बहुत एम्फेसाइज नहीं किया पार्श्वनाथ ने। और जब महावीर का टाइम आया तो ब्रह्मचर्य जो है वो ज्यादा प्रोमिनेंट बना। That doesn't mean कि brahmacharya didn't exist as a part of the vow, it existed, but it was emphasized later in the age of Mahavir. अब एक टर्म है आई अभी निर्वाण, तो हम इसको समझते हैं कि तीन अलग-अलग रिलीजन्स इंडिया के मेजर रिलीजन्स, एक है बुद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म, जो कि इस तरीके के स्पिरिचुअल चीज़ों की तरफ बिलीव करते हैं। तो निर्वाण का कॉन्सेप्ट तीनों में थोड़ा-थोड़ा डिफरेंट है। बुद्धिज्म ये कहता है कि it refers to realization of non self and emptiness, marking the end of rebirth by stilling the fires that keep the process of rebirth growing. Desires जो होती है हमारी, उसे हम कहते हैं, उसकी वजह से आपका रीबर्थ बार-बार हो रहा है। तो बुद्धिज्म कहता है जब ये डिजायर सारी खत्म हो जाती है, आपका नॉन सेल्फ का रियलाइजेशन होता है, आप एकदम खाली महसूस करते हो, कुछ रहता नहीं आपके पास, तब आप निर्वाण अटेन करते हो। हिंदू Philosophy के अंदर जब आत्मा का मिलन ब्राह्मण के साथ, ब्राह्मण को यूनिवर्स माना गया है, आत्मन जो है वो सेल्फ है, तो सेल्फ जो है वो आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाती है, तो वहां निर्वाण अटेंड होता है। फिर अगर जैनिज्म की बात करें तो ये एक एस्ट्रोलॉजिकल गोल है, वहां पे आत्मा जो है वो कार्मिक बॉन्डेज से उसको छुटकारा मिलता है, कर्म से आत्मा को छुटकारा मिलता है, तब आत्मा निर्वाण को प्राप्त करती है। तो ये निर्वाण शब्द तीनों धर्म में आया है, तीनों में इसका मीनिंग अलग है। तो this is important for prelims point of view. फिर देखिए causes of the rise of Jainism, और यही कॉजेज बुद्धिज्म के लिए भी एप्लीकेबल होंगे क्योंकि Buddha and Mahavir were almost contemporary. तो वैदिक रिलीजन जो है वो इस समय बहुत ज़्यादा रिचुअलिस्टिक हो रहा था, लोगों को, अ, बहुत ज़्यादा मतलब इससे रिलेक्टेंस क्रिएट हो रहा था। This was one of the reason. दूसरा है कि, अ, दोनों जो ये रिलीजन है प्र-, पाली और प्राकृत में पढ़ाए गए और, अ, उस समय जो है संस्कृत ज़्यादा बोली जाती थी पंडितों द्वारा, तो कॉमन मैन की लैंग्वेज कोई यूज़ नहीं कर रहा था। तो जैनिज्म और बुद्धिज्म ने जो है अपने आप को कॉमन मैन से कनेक्ट किया। तो दिस वाज द इम्पोर्टेंट, मतलब आम आदमी का सिग्निफिकेंस तब भी था। फिर देखिए it was accessible to people of all caste, varna system जो है उस समय रिजिफाइड हो गया था और, अ, सारी कास्ट के लोगों को जब यहाँ संघ में इंक्लूड किया गया, इवन, अ, वुमेन को भी, तो it was, uh, having some honour. तो इस वजह से भी इसका राइज, दोनों रिलीजन का राइज जो है वो, अ, हाई हो जाता है। और महावीर के 200 साल बाद एक फेमाइन, अ, एक फेमिना, अ, फेमाइन आया गंगा वैली के अंदर, है ना, उत्तर भारत में। वहां पर चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, अ, he became a Jain saint. And Bhadrabahu, Bhadrabahu, uh, was the person who was the last Acharya of undivided Jain Sangh. जब, अ, जैन संघ दिगंबर और श्वेतांबर, अ, वी विल सी, दो सेक्ट होते हैं, तो इन दोनों में जब डिवाइड हुआ उससे पहले जो आखिरी आचार्य थे, the person who holded, uh, this religion was Bhadrabahu. And उनके फिर एक, अ, शिष्य थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य, अ, ही बिकेम, अ, दिगंबर मॉन्क, और फिर ये, इनको लेकर ये कर्नाटक की तरफ माइग्रेट हो गए और फिर उसके बाद जैनिज्म साउथ इंडिया में स्प्रेड हुआ और फिर इसके बाद वाले पीरियड में धीरे-धीरे जैनिज्म ऑल इंडिया में स्प्रेड हुआ। तो हम देखते हैं कि कौन-कौन से सेक्ट हैं। तो एक है Shvetambars, uh, who believes in white claddedness, मतलब नॉर्थ इंडिया के अंदर, अ, जो रह गए थे वो श्वेतांबर थे, तो वो बिलीव करते हैं कि, अ, जो मॉन्क हैं they have to wear white clad, और, अ, दिगंबर जो हैं they believe कि they don't need to wear anything because sky is, uh, there clad. Hindi के हिसाब से आप देखें तो नाम से ही क्लियर है, दिग अंबर मतलब दिशाएं जिनका वस्त्र हो और श्वेतांबर मतलब सफेद जिनका वस्त्र हो। तो इस तरीके से ये, अ, डिवीजन का एक मेन पॉइंट है, यहाँ पर मॉन्क्स का डिवीजन है ये। On the night of full moon in the month of Kartik, Chandragupta Maurya saw 16 dreams. ये एक स्टोरी है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने एक समय, अ, 16 ड्रीम्स देखे थे और फिर वो ड्रीम उन्होंने भद्रबाहु, जो कि लास्ट आचार्य थे अनडिवाइडेड संघ के, उनको बताए। तो भद्रबाहु ने उनका इंटरप्रिटेशन किया एंड भद्रबाहु टोल्ड कि अब एक बहुत तेज फेमाइन जो है वो आने वाला है और फिर इसकी वजह से मॉन्क्स के लिए सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा नॉर्थ इंडिया में। तो फिर वहां से उन्होंने माइग्रेशन कर दिया साउथ इंडिया की तरफ चंद्रगुप्त मौर्य को लेकर। और फिर उसके बाद, अ, क्या हुआ कि जो नॉर्थ इंडिया में रह गए तो वहाँ पर जो उनके हेड थे वो थे स्थूलभद्र, इन्हें स्थल बाहु भी कहा गया इतिहास में। तो स्थल बाहु और स्थूलभद्र ये जो थे नॉर्थ इंडिया में संघ के लीडर हो गए और फिर इन्होंने वाइट क्लॉथ को परमिट कर दिया कि आप वाइट क्लॉथ भी यूज़ करें और अपनी फैसिलिटीज़ के हिसाब से, मतलब अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से थोड़ी बहुत कुछ फैसिलिटी का भी उपयोग करें। तो इस तरीके से जो है दिगंबर एंड श्वेतांबर ये दोनों सेक्ट जो है यहाँ से डिवाइड हो गए। According to Digambara once a saint becomes a Kevali और केवला ज्ञानी, केवल ज्ञानी, that is omniscient, मतलब एक जब भी कोई संत केवली बन जाते हैं, मतलब जब उन्हें सब कुछ पता चल जाता है, उन्हें एक पूरा नॉलेज अटेन हो जाता है कंप्लीटली, तो उसके बाद वो कुछ खाना वाना नहीं खाते हैं, they don't need to have food, उनको एनर्जी मिलती है अपने आप नेचर से। तो this is a concept in Digambars, but this concept is not accepted in Shvetambars. तो ये एक one of the main point of difference है। अभी हम और डिफरेंस देखेंगे। एक हमने देखा था यहाँ पे ड्रेस को लेकर, कपड़े को लेकर है, दूसरा डिफरेंस केवली इसको लेकर है, फिर कुछ माइनर डिफरेंसेस कुछ और भी हैं। उसमें एक है कि महावीर uh, की शादी को लेकर दोनों में डिफरेंस है। Digambars believe Mahavir was never married and they believe that Mahavir was married. फिर uh, यहाँ पर दिगंबर्स में वुमेन जो है वो मोक्ष के not they attend, और श्वेतांबर्स बिलीव कि वुमेन कैन अटेंड दी मोक्षा। इसी का एग्जाम्पल है कि uh, जो एक uh, तीर्थंकर है मल्लीनाथ, तो मल्लीनाथ जो है वो दिगंबर में बिलीव किया जाता है कि he is a man because he is a Tirthankar, he attend moksha, and Shvetambars believe that she was a woman. तो ये एक है। फिर बुक्स के अंदर थोड़ा डिफरेंस है। दिगंबर का अपना मेन जो बुक आगम है वो षटखंडागम है और श्वेतांबर्स का जो है वो कल्पसूत्र है। और तीर्थंकर जो हैं वो जो मंदिर में होते हैं, तो दिगंबर मंदिर में तीर्थंकर वितराग होते हैं। वितराग मतलब इस तरीके से जो यहाँ से दिख, दिख रहे हैं आपको, उनके ऊपर कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं मिलेगी। और श्वेतांबर जो तीर्थंकरों को रखते हैं तो वो उन्हें एक्स्ट्रा आईज यहाँ पे लगा देते हैं और उन्हें उन्हें कई बार डेकोरेट भी किया जाता है। तो because of this दोनों में थोड़ा सा मंदिर के उसमें डिफरेंस आ जाता है। फिर महावीर का जो एम्ब्रियो था, ऐसा बिलीव करते हैं दिगंबर कि वो त्रिशला माता की कुक्षी में था, और श्वेतांबर बिलीव करते हैं कि it was transferred from the Devananda's womb to Trishla's womb. तो ये एक बिलीव दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है महावीर के एम्ब्रियो को लेकर। फिर कैवलीज जो है वो फूड नहीं लेते हैं दिगंबर्स के हिसाब से, एंड श्वेतांबर्स के हिसाब से they need food. तो this is the point of differences, these are asked in exams. और इनके अलावा कोई कंसेप्चुअल डिफरेंस नहीं है। इसके बाद हम जितनी भी चीज़ें देखेंगे, 24 तीर्थंकर्स का होना, सारे basic concepts, everything is almost same in both the sects of the religion. फिर now will see the Jain philosophy. Do not believe in Vedas, uh, but they believe in the existence of a soul. We know this. Uh, they are of the orthodox tradition that suffering can be stopped by controlling the mind and by seeking right knowledge and perception and by observing the right conduct. तो uh, ये जो ऑर्थोडॉक्स ट्रेडिशन है हिंदुइज्म जिसे हम यहाँ पे मान सकते हैं, वहाँ पे ये बिलीव था कि अगर आप दर्द सहेंगे, पेन if you take, तो ये कंट्रोल करेगा आपके माइंड को, मतलब आप अपनी बॉडी को कंट्रोल करो, वहाँ से माइंड कंट्रोल होगा, और फिर इससे आप राइट नॉलेज सीख करो and then you behave rightly, मतलब आपका कंडक्ट राइट हो जाए एंड then आपको जो है मोक्ष अटेन हो जाएगा। तो ये वाला जो ऑर्थोडॉक्स ट्रेडिशन का कॉन्सेप्ट है सफरिंग वाला, ये कॉन्सेप्ट जैनिज्म में बिलीव किया जाता है। Jain philosophy is first propounded by the Tirthankar Rishabh Dev. Obviously he is the first Tirthankar, तो वहीं से स्टार्ट होगी। All 24 Tirthankars by teaching have established the Jain Darshan. तो सबने अपना अपना उसमें कुछ एडिशन दिया है। ओके, अब उसमें जैसे मैंने बताया था कि पार्श्वनाथ तक ब्रह्मचर्य वाज नॉट एम्फेसाइज्ड मच, जो कि फिर महावीर के टाइम से ज्यादा एम्फेसाइज हुआ। तो this is the type of things happen. अब यहाँ पे हम कॉन्सेप्ट्स देखते हैं कि त्रिरत्नास ऑफ जैनिज्म, तीन रत्न है, right faith, right knowledge and right conduct. इनको अगर हिंदी में देखें तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र, फेथ, नॉलेज एंड कॉन्डक्ट। तो ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और राइट कॉन्डक्ट का क्या मतलब होता है? तो राइट कॉन्डक्ट का मतलब है कि ऑब्जर्वेंस ऑफ फाइव वोज, मतलब पांच नियम हैं, इनका आपको पालन करना है, और ये जो पांच नियम हैं ये आपको राइट कॉन्डक्ट की तरफ लेके जाते हैं। राइट फेथ का मतलब होता है कि आपको विश्वास रखना है, श्रद्धा होनी चाहिए आपकी अपने रिलीजन के ऊपर। और राइट नॉलेज का मतलब होता है कि आपको जो है ज्ञान अटेन करना है, मतलब प्रॉपर बुक्स वगैरह रीड करके आपको अपना नॉलेज अटेन करना है। तो ये जो पांच वोज हैं ये कौन सी हैं? एक है अहिंसा, you have to follow strict non non violence. Then Satya, always believe in the truth. फिर uh, एक है अस्तेय, मतलब होता है नो स्टीलिंग। अब इनके मीनिंग्स भी अपने आप में थोड़े से काफी डीप हैं। एक है परिग्रह, परिग्रह का मतलब होता है कि कोई भी प्रॉपर्टी को एक्वायर नहीं करना। दैट डजेंट मीन कि इसमें कुछ आप कुछ भी एक्वायर नहीं करेंगे, तो मतलब इसमें है कि आप जितना मिनिमाइज कर सके उतना आप मिनिमाइज करें, उतना ही आप यूज करें जितना आपको जरूरत है। दैट इज परिग्रह। It is different from त्याग। जो आप त्याग करते हैं वो आप कंप्लीटली छोड़ देते हैं। परिग्रह का मतलब होता है कि पोजेशन जो है वो कम करना है आपको, तो जितना रिक्वायरमेंट है उतना करना है। फिर यहाँ पे ब्रह्मचर्य है, ब्रह्मचर्य का मतलब है स्ट्रिक्ट, जो आप जिसे कहते हैं एब्स्टिनेंस रखना सेक्सुअल रिलेशन से, तो वो ब्रह्मचर्य होता है। अब देखते हैं अहिंसा जो है, नॉन वायलेंस, वो बड़ी डीप है जैनिज्म में। इट इज बिलीव्ड कि आप जो भी अहिंसा का फॉलो कर रहे हैं तो आपको वो आ, मतलब आ, अपने मन से भी करना पड़ेगा, आपको वो अपनी आवाज़ वाणी से भी करना पड़ेगा, और वो आपको अपने बिहेवियर से भी करना पड़ेगा। मतलब अगर आप मन में भी किसी के बारे में कुछ वायलेंट चीज़ें सोचते हैं तो that is not a right conduct according to Jainism. And फिर ट्रुथ की भी बात ऐसी है कि सत्य जो है वो भी एब्सोल्यूट होना चाहिए, तो they believe in absolute truth. फिर अस्तेय की बात है, नो स्टीलिंग, तो वही है कि हमको इसमें प्राइवेसी वगैरह का भी बहुत सारा इशू आ जाता है कि जो प्राइवेट लाइफ होती है इंसान की उसमें आपको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। आपको कभी भी किसी भी ऐसी चीज़ को नहीं करना चाहिए जो आप उससे बिना परमिशन के करें, तो दैट इज कॉल्ड स्टीलिंग, वो आपको नहीं करना है। फिर परिग्रह मैंने बताया ऑलरेडी, एंड ब्रह्मचर्य। Now will see Jain theory of reality. The natural and supernatural things of universe can be traced back to seven kinds of fundamental elements. तो जितनी भी चीज़ें हैं दुनिया में वो सात फंडामेंटल एलिमेंट से मिलकर बनी है। उसमें एक है आपका जीव, दूसरा है अजीव। जीव का मतलब होता है सोल किसी, किसी भी चीज में, मतलब दे बिलीव कि हर जगह, अ, जीव होते हैं, everywhere there is a soul. और अजीव मतलब नॉन सोल, मतलब exactly non things, like table कुर्सी हो गया, ठीक है, लैपटॉप है, कंप्यूटर्स है, तो ये सब जो है अजीव है, नॉन सोल है। फिर आश्रव, आश्रव मीन्स इन्फ्लक्स ऑफ कर्मा, तो जो कर्म है वो उसका इन्फ्लक्स जो है उसे आश्रव कहा जाता है, तो उसे आप रोक सकते हो। एंड उसे रोकने का जो तरीका है उसे कहा गया संवर। तो थ्रू संवर you can stop the influx of the karmic matter. और बंध का मतलब होता है बॉन्डेज, मतलब ये जो कार्मिक मैटर है ये एक्चुअली एक क्लाउड की तरह कवर करके रखता है आपको, तो दैट इज कॉल्ड बंध। फिर जब आप इसको शेड करना चाहते हो, इसको रोक देने का मतलब संवर है, मतलब ये टेम्परेरी है, ठीक है। और निर्जरा, निर्जरा इसमें एक शब्द आया है, निर्जरा का मतलब होता है शेडिंग द कार्मिक मैटर, तो इसमें वो कार्मिक मैटर कंप्लीटली आपसे छूट जाएगा। संवर में वो स्टॉप होगा, निर्जरा में वो छूट जाएगा। देन मोक्ष, मोक्ष का मतलब है जब ये सारी चीजें हो जाएँगी तो you will be completely liberated, मतलब सारा कार्मिक मैटर जब आस-, आपके पास से चला गया देन यू विल गेट मोक्ष। और उसके सेकंड में एक स्टेज आ जाएगी, फिर उसे हम निर्वाण कहते हैं। Substances like body which exist and envelop are called astikaya, and anastikaya is the body which doesn't have an, uh, something which doesn't have a body. तो ये दो और डेफिनेशन है यहाँ पे। फिर substance is the basis of attributes, the attributes that we find in a substance are called dharma. तो, अ, वस्तु का स्वभाव जो है वो धर्म है, तो उस वस्तु के जितने भी एट्रीब्यूट्स होंगे उन्हें हम धर्म मानेंगे। This is the definition of dharma in Jain philosophy. फिर, अ, there is a term called काल। काल जो है वो, अ, टाइम को कहते हैं। The attributes of a substance are essential and eternal and unchangeable. Without essential attributes a thing cannot exist. For example consciousness. तो चेतना जो है वो किसी भी सोल का इसेंस है, कोई भी आत्मा तभी एग्जिस्ट करेगी जब उसके अंदर कोई कॉन्शियसनेस है, तो उसके बिना वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। इस तरीके से दे बिलीव कि कुछ मटी-, कुछ चीजें होती हैं जो इसेंशियल होती हैं, which is essence of soul, वो उसके अंदर हमेशा एग्जिस्ट करती है। फिर हम आगे चलते हैं। Every living being has a soul, every soul is potentially divine, ये सारी चीजें हैं। और, अ, उसके बाद नॉन वायलेंस जो है वो जैनिज्म का बेसिक है, ये, अ, हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि नॉन वायलेंस जो है उस पर काफी एम्फेसाइज किया गया है। Every soul is architect of its own life here और hereafter. When a soul is freed from the karmic matter, it becomes free and attains divine consciousness, experiencing infinite knowledge, perception, power and bliss. तो this is the definition कि सोल जो है वो किस तरीके से कार्मिक मैटर से छूट के मोक्ष अटेन कर लेती है। फिर एक कॉन्सेप्ट है यूनिवर्सल ट्रूथ का। This was a question asked in prelims 2013, uh, और अराउंड कि, uh, जैन जो है वो कौन से यूनिवर्सल, uh, उसमें बिलीव करते हैं। तो the truth is universal truth. Jain doctrine is established upon undying universal truth. Universal, uh, truth का मतलब हुआ कि सत्य जो है वो यूनिवर्सल है, मतलब वो एवरीवेयर एग्जिस्ट करेगा।
तो सत्य सब जगह एग्जिस्ट करता है and everything is fixed in this world. This is the concept of, uh, Jain philosophy. Keval Gyan is absolute knowledge and is highest form of knowledge that a soul can attain. A person who has attained the Keval Gyan is called Kevali. Uh, this we already see, seen. To get a status of a Jin, uh, this Keval Gyan is very important. तो इसके बाद ही आप जिन बन सकते हो। तो, uh, फिर हम देखते हैं कुछ जैन काउंसिल्स हुई हैं। फर्स्ट जैन काउंसिल हुई थी पाटलिपुत्र में और ये स्थल बाहु के द्वारा प्रिसाइड की गई थी थर्ड सेंचुरी बीसी में। सेकंड जैन काउंसिल हुई वल्लभी के अंदर गुजरात में, वहाँ पर जो है कंपाइलेशन हुआ है बुक्स का, जिन्हें हम कहते हैं बारह अंग। तो ट्वेल्व अंग जो हैं वो जैनिज्म के, अ, मेन बुक्स हैं और इन्हें ही, अ, आगम भी कहा जाता है। तो आगम्स जो हैं वो अंग आगम्स का ही पार्ट है। और जो ये सेकंड काउंसिल थी this was presided by Devardhigani, Devardhigani. The canonical text of Jainism are called Agams. These are said to be based on discourse of Tirthankara delivered in a Samavasaran. Samavasaran का मतलब होता है कि डिवाइन प्रीचिंग हॉल, एक हॉल होता है, अ, जहाँ पर तीर्थंकर अपनी टीचिंग देते हैं, तो वहाँ पर जो भी चीज़ें डिलीवर करती है वो फिर आगम्स के फॉर्म में, अ, से प्रिजर्व की जाती है। फिर हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स के नाम आते हैं। एक है Acharanga Sutra, this is one of the अंग एक्चुअली, जो हम बारह अंग की यहाँ बात कर रहे थे, इसमें से ये इलेवेंथ अंग है। आचारंग सूत्र में दिया गया है कि जो मॉन्क्स हैं उनको कैसे अपना कंडक्ट करना है, तो the conduct of the monks is given in Acharanga Sutra. Then, uh, we will see Acharanga Sutra जो है वो प्राकृत में लिखा गया। और उसके बाद एक है Kalpasutra. Kalpasutra is written by Bhadrabahu. It contains the biographies of the Jain Tirthankaras, most notably Parshvanath and Mahavir. फिर एक है, अ, Shatkhandagama. It is literally mean scripture in six parts, is the most revered Digambar text that has been given the status of Agam. तो ये एक बहुत ज़्यादा रिवर्ड, अ, दि-, अ, स्ट-, वो है टेक्स्ट है दिगंबर, अ, जो है, they follow this Shatkhandagama and Shvetambars, uh, have this Acharanga Sutra and Kalpasutra. तो this is kind of things. Then, uh, will see Jain philosophy क्या क्या है। तो उसमें एक है नॉन वायलेंस जो है वो अहिंसा, फिर नॉन पोजेशन जिसे हम कहते हैं परिग्रह, हमने देखा था। Then अनेकांतवाद, अनेकांतवाद मीन्स एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीकों से देखा जाना, तो that is non एब्सोल्यूटिज्म। तो, uh, मिनिमम सेवन स्टैंड पॉइंट्स होते हैं हर चीज़ के, और we have to see all this. और इसी के अंदर जो है हम ये मान सकते हैं कि it promote tolerance. तो अनेकांतवाद का जो कॉन्सेप्ट है जैनिज्म का, it actually promote tolerance to the contrary opinions among the theologies and philosophers. फिर एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे फिलोसफी में और कॉन्सेप्ट आया, छह तरह के द्रव्य बताए गए हैं कॉस्मोलॉजी के अंदर, तो सिक्स काइंड ऑफ द्रव्य। तो divine deity functions according to universal law of cycle of cyclic existence. तो दोनों चीज हमने अभी देखी, एक यूनिवर्सल ट्रुथ था, एक फिर यूनिवर्सल लॉ है। तो यूनिवर्सल लॉ जो है उससे ये दुनिया चलती है अकॉर्डिंग टू जैनिज्म। जैसे मैंने बताया एवरीथिंग is fixed, उसी को लॉ कहते हैं। लॉ का मतलब हो गया सब फिक्स हो गया।
तो वो फिक्स हैं। तो जो भी चेंजेस होते हैं वो कर्मों के लिए होते हैं, otherwise the things are fixed. तो ये छह द्रव्य कौन कौन से, जीव एंड अजीव जो हमने अभी, अ, देखे थे ऑलरेडी, अ, उसमें सेवन, अ, तत्व के अंदर। फिर एक है पुद्गल, अ, पुद्गल का मतलब होता है मैटर। धर्म तत्व एक है द प्रिंसिपल ऑफ मोशन, अधर्म एक तत्व है प्रिंसिपल ऑफ रेस्ट, आकाश, देन काल। This, uh, six are the, uh, form of द्रव्य। फिर एक है कॉन्सेप्ट ऑफ संसार। संसार का मतलब होता है कि, अ, the worldly life, worldly life जो है वो संसार कहलाती है और उसमें जो है वो रीबर्थ होते हैं, री इनकारनेशंस होते हैं और, अ, आप अलग-अलग रील्स में जाते हो और, अ, इसमें जो है मतलब, अ, बेसिकली आपको पेन मिलता है। तो मोक्ष जो है वो इससे लिबरेशन है अकॉर्डिंग to जैन Philosophy. एक, अ, जैन सिंबल है जिसे अडॉप्ट किया गया था 1975 में महावीर के, अ, 2500 साल पूरे होने पर निर्वाण के। तो इसके अंदर, अ, ये जो एम्बलम है ये जैन लोग अपने, अ, सब जगह पर यूज़ करते हैं। इसका मीनिंग जो है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। इस तरीके से बनाया गया है। यहाँ ऊपर एक चंद्रमा का आकार है। जब भी कोई सोल लिबरेट हो जाती है तो वो यहाँ पर रहती है। तो उस, अ, इस, इस स्थान को कहते हैं सिद्धशिला। दिस इज कॉल्ड सिद्धलोक। यहाँ पे सिद्ध लोग रहते हैं। The people who get liberated are called सिद्ध। तो, अ, इसे, अ, इसे यहाँ पर ऐसे दिखाया गया है चंद्रमा बना के। फिर इसके नीचे जो तीन डॉट्स हैं ये तीन रत्न हैं, थ्री पाथ्स ऑफ लिबरेशन जो हमने अभी देखे थे। फिर उसके बाद यहाँ पे एक, अ, स्वस्तिक है, इसकी चार, अ, ये ऐसे जो होती हैं इनको भी रिप्रेजेंट किया गया है, हेवन, ह्यूमन, एनिमल और हेल। ये चार स्थान ऑफ अबोर्ड माने गए हैं, इन्हें गतियां कहते हैं, दे आर कॉल्ड गति। तो ये चार गति इससे दिखाई गई है। फिर ये जो सिंबल है ये चक्र अहिंसा का, दिस इज अ चक्र ऑफ नॉन वायलेंस। तो उसके बाद, अ, एक और यहाँ पे नीचे क्या चीज लिखी गई है, तो जो मैसेज है वो है परस्परो ग्रहो जीवाणाम। इसका मतलब होता है mutual assistance of all beings. तो सारे बींग्स आपस में म्यूचुअली असिस्ट करके रहें। This is the concept and this is all about Jainism. Now will see the origin of Buddhism. Gautam Buddha, who founded Buddha philosophy, was born at Lumbini near Kapilvastu in, uh, Nepal, in the foothills of Nepal. Before, uh, becoming Buddha, his name was Siddharth, his mother name was Maya Devi and wife का नाम था यशोधरा। फिर एक, uh, बेटा था जिसका नाम था राहुल। At the age of 29, he renounced his family life to find, uh, the solution to the world's continuous sorrow of death, sickness, poverty, etc. He went to the forest and meditated there for 6 years. Thereafter, he went to Bodh Gaya and meditated under a peepal tree, and it was the place where he attained enlightenment. Though this is important कि बुद्ध को enlightenment जो है वो कहाँ पे attain हुआ था, तो the place, uh, near Gaya in Bihar, Bodh Gaya. And, uh, this is came to be, uh, known as Buddha. He was came to be known as Buddha after attaining this enlightenment, uh, और उसके बाद फिर वो अपना मैसेज स्प्रेड करने के लिए ट्रैवल करते रहे। तो this is all about the origin of Buddhism. फिर, uh, गौतम बुद्ध के 3 डिसाइपल्स हुए हैं, उपाली, आनंद एंड महाकश्यप। और इन तीनों ने अलग अलग उसको रिसाइट किया है। जैसे उपाली जो है उन्होंने विनय पिटका, विनय पिटका एक बुक है, ये तीन इंपॉर्टेंट बुक है, सुत्त पिटका, विनय पिटका एंड अभिदाना, अभिधम्म पिटका। तो जो विनय पिटका है उसे उपाली ने रिसाइट किया हुआ है और इसका मतलब होता है रूल्स ऑफ ऑर्डर, मतलब जो संघ है बुद्ध का उसके रूल्स विनय पिटका में मिलेंगे। फिर आनंद रिसाइट करते हैं सुत्त पिटका को, इसमें आते हैं बुद्ध के सरमान और बुद्ध की डॉक्ट्रिन्स एंड बुद्ध के एथिक्स, मतलब बुद्ध के कॉन्सेप्ट जो है वो सुत्त पिटका में वो किए गए हैं, लिखे गए हैं। फिर उसके बाद अभिधम्म पिटका, अभिधम्म पिटका जो है वो बुद्धिस्ट Philosophy है, वो तीसरे नंबर पे आती है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट लिटरेचर की बुक्स है बुद्धिज्म की। फिर बुद्ध की लाइफ के बारे में देखते हैं। फोर मेजर इवेंट्स हैं। सबसे पहला है जिसे हम महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण तब होता है जब बुद्ध अपना घर छोड़ देते हैं, when he leave his family, and this is symbolised by horse, जो ये यहाँ पे दिख रहा है, मतलब एक राजा है और अपना राज्य पाट वगैरह सब त्याग के जंगल की तरफ जा रहा है एक घोड़े पे बैठ के। तो this is a symbolic identity of this Mahabhinishkramana. फिर एक आता है सेकंड इनलाइटनमेंट, जिसे निर्वाण कहा गया है बुद्धिज्म में। तो ये अटेन होता है बुद्ध को यहाँ पर बोधि ट्री के नीचे इन बोध गया। फिर तीसरा है धर्म चक्र परिवर्तन। तो धर्म चक्र परिवर्तन जो है, when Buddha give his first sermon, वहां से धर्म का चक्र स्टार्ट होता है। And deer park close to Varanasi, ये बनारस में हुआ है धर्म चक्र परिवर्तन। This is symbolised by wheel, तो ये जो है व्हील, ये धर्म चक्र परिवर्तन का सिंबल है। फिर चौथा जो है महापरिनिर्वाण। तो महापरिनिर्वाण का मतलब होता है डेथ हो जाना। This is symbolised by a stupa, और स्तूप जो है बनाया जाता है। ये देखिए महापरिनिर्वाण की एक स्कल्पचर है, बहुत ही खूबसूरत सी, अजंता की गुफाओं में। तो ये यहाँ पर दिखाई गई है। इसमें यहाँ पे इनके जो शिष्य हैं आनंद और ये सब भी दिखाए गए हैं। तो this is very detailed sculpture about Buddhist Mahaparinirvana. And some scholars had added a fifth event. अब ये एक जनरल मान्यता नहीं है, कुछ स्कॉलर्स की मान्यता है। तो इन्होंने बुद्ध के बर्थ को भी एक इवेंट बताया which is symbolised by a lotus. तो इसकी सिंबॉलिक आइडेंटिटी जो है वो लोटस है। यहाँ पे महापरिनिर्वाण की जो आइडेंटिटी है वो स्तूप होती है। Now we will see बौद्ध Philosophy क्या है। तो बौद्ध Philosophy जो है उसमें चार नोबल ट्रुथ्स बताए गए हैं। सबसे पहला है suffering, there is a suffering in the world, there is a cause of suffering in the world, then suffering can be cessated by something, and जब पाथ जो है जिससे सफरिंग बंद हो सकती है वो बताया गया। तो ऐसे आठ पाथ बताए गए। This is called noble eight fold path, अष्टांगिका मार्ग इसे कहते हैं हिंदी में। फिर उसमें भी तीन चीजें हैं, एक विजडम से रिलेटेड है, एक एथिकल कंडक्ट से रिलेटेड है और एक मेंटल डिसिप्लिन से रिलेटेड है। तो जो चीज विजडम से रिलेटेड है उसे कहा जाता है राइट व्यू। फिर एक होती है राइट इंटेंशन, एथिकल कंडक्ट जो है वहां पे स्पीच, एक्शन, लाइवलीहुड, ये तीन चीजें कंडक्ट में आती हैं।
फिर आएगा मेंटल डिसिप्लिन, वहां पे एफर्ट लगाना, माइंडफुलनेस, अ, रखना और फिर तीसरा कंसंट्रेशन रखना। ये आठों एट फोल्ड पाथ अष्टांगिका, very important for prelim point of view. Then Buddha की लाइफ के इवेंट्स जो हैं वो कैसे कैसे सिंबल से हमने देखा था। बर्थ जो है उसे लोटस से, अ, फिर रिनंसिएशन को हॉर्स से, बोधि ट्री, व्हील एंड स्तूप। बुद्ध Philosophy में, अ, जो चार ट्रूथ हैं उनका रियलाइजेशन बुद्ध को हुआ था सबसे पहले, फिर उन्होंने इनको रिफ्लेक्ट किया अपनी Philosophy में। तो एक ह्यूमन लाइफ के अंदर एक सफरिंग होती है, सफरिंग, अ, जो है वो उसमें पेन होता है, उसमें मृत्यु होती है, ये सबको सफरिंग कहते हैं। इसके पीछे कुछ कारण होते हैं, तो उसका जो कारण है वो है cycle of birth and death which is accepted by Buddha. फिर इस चक्रिंग, अ, सफरिंग जो है वो सीज भी हो जाती है, खत्म भी हो जाती है। तो जब डिजायर्स खत्म हो जाती है अकॉर्डिंग to बुद्ध, तब ये सारी, अ, जो सफरिंग है ये खत्म हो जाती है। फिर उन्होंने पाथ ऑफ लिबरेशन बताया जिसे अष्टांगिका मार्ग कहा गया। इसके बाद जो है आप निर्वाण अटेन कर सकते हो बाय फॉलोइंग this अष्टांगिका मार्ग। Now will see, अ, ये अष्टांगिका मार्ग क्या है। तो राइट विजन उसमें पहला है, मतलब इग्नोरेंस नहीं होना चाहिए, ऑब्जर्व करो प्रॉपर चीजों को, राइट रिजॉल्व करो, मतलब जो डिजायर दूसरों को तकलीफ पहुंचाती है हमारी डिजायर उनको आप खत्म करो। फिर राइट स्पीच, हमेशा अच्छा बोलो, सत्य बोलो। राइट कॉन्डक्ट, अपना कॉन्डक्ट जो है वो हमेशा एथिकल रखो, बिहेवियर। फिर राइट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, मतलब कभी भी गलत तरीकों से आपको कोई चीज़ नहीं कमानी है। तो ये एक क्वेश्चन एक बार जैसे प्रीलिम्स में आ गया था कि, अ, जो प्रॉपर्टी आप किसी की हड़प लेते हो तो whether it is a part of that Ashtangika Marg और not, not to do this like that. तो ऐसे क्वेश्चंस भी इनडायरेक्टली पूछे जाते हैं, तो we should know the meaning of all this. Right effort, self control करना, ये राइट एफर्ट लगाना। माइंडफुलनेस क्या होता है, अपनी बॉडी, हार्ट, माइंड को जो है एक रियल फॉर्म के अंदर मेंटेन करना। फिर राइट कॉन्सेंट्रेशन जो है, राइट कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, अगर आप इन सबको परस्यू करते हैं सात चीजों को, तो आप इनके ऊपर प्रॉपर कॉन्सेंट्रेट करें और उसके बाद आपके मेडिटेशन और कॉन्सेंट्रेशन से ही फिर आपको निर्वाण प्राप्त होगा। फिर आप देखें, अ, divisions of, uh, Buddhism, this is very important. Hinayana, Mahayana और थेरावादा, ये तीन टर्म जो है सेक्ट से रिलेटेड यहाँ पे यूज होती है। हीनयान का मतलब होता है छोटा चक्र और महायान का मतलब है बड़ा चक्र। तो हीनयान जो है which is interpreted Buddha's teaching literally, strictly, emphasizing on strict personal meditation and monastic path to enlightenment. तो पर्सनल मेडिटेशन एक वर्ड यहाँ पे आया है, this is something we have to highlight. Hinayana के, अ, केस में पर्सनल मेडिटेशन पे एम्फेसाइज किया गया है। महायान की बात करें तो बुद्ध की टीचिंग को लिटरली नहीं लिया गया, लॉजिक अप्लाई किया गया, लॉजिकली एंड लिबरली, काफी सारी छूट ले ली गई महायान में। Trying to understand the true meaning of Buddha's teaching, तो इंटरप्रिटेशन बेस्ड है एक्चुअली महायान, और हीनयान में एज इट इज चीजों को ले लिया गया है।
फिर हीनयान पहले था और महायान जो है वो बाद में आया। तो ऐसे ही है कि पहले थोड़ी रिजिडिटी, अ, होती थी चीज़ों में, स्ट्रिक्टनेस होती थी, फिर धीरे-धीरे उनमें लिबरलिज्म, अ, डेवलप हो जाता है। नाउ, अ, इनको लेसर और ग्रेटर व्हील्स क्यों कहा जाता है? तो इसका मतलब ये नहीं कि कोई छोटा है या कोई बड़ा है। A great wheel is like a large ship that can carry many people over the ocean, और जो लेसर व्हील है वो एक छोटी बोट की तरह होता है, तो वो कम लोगों को ओशन पे लेके जाता है। तो ये ऐसा है कि ultimate purpose of the teaching is to carry people from the shore of the impure world to the shore of enlightenment. तो लोगों को जो है एक ऐसे समंदर से आपको निकालना है जिसे आप संसार कहते हो, जिसे आप, अ, इम्प्योर वर्ल्ड कहते हो, तो वहाँ से आपको उन्हें इनलाइटनमेंट की तरफ ले जाना है। तो आप कम लोगों को ले जा सकते हो, इसलिए उन्हें हीनयान कहते हैं, क्योंकि वो पर्सनल मेडिटेशन पे डिपेंड करता है। और महायान जो है उसमें जो है पर्सनल मेडिटेशन का रोल उतना नहीं रह जाता, वो ज़्यादा लोगों को ले जा सकते हैं, मोंक्स को, ऑर्डिनरी लोग को, इसलिए उन्हें महायान कहा गया। जो हीनयान है स्ट्रिक्ट, अ, डिप्ली-, डिसिप्लिन फॉलो करने की बात करते हैं, तो कम लोग वो कर पाएँगे, इसलिए ऑर्डिनरी लोग तो बिल्कुल नहीं कर पाएँगे, तो इसलिए जो है उसे हीनयान कहा गया। थेरावादा जो है एक्चुअली, अ, एक ऐसा कंसीव किया गया है कि, अ, Theravada is nothing but Hinayana, but ऐसा नहीं है। जो बुद्धिज्म, सदर्न बुद्धिज्म जो कहलाता है, जो कि, अ, श्रीलंका वगैरह में इंडियन सब कॉन्टिनेंट के कुछ सदर्न पार्ट्स में डेवलप हुआ, उसे थेरावादा कहा गया। तो ये चीज़ हमें समझनी है कि थेरावादा जो है वो एग्जैक्टली हीनयान का फॉर्म नहीं है, it is the Buddhism which is spread in the southern form of the Indian subcontinent. अब, अ, एक स्टेटमेंट है एक स्कॉलर का, ये यहाँ पर एज इट इज मैंने लिखा है, इसको हमें रीड करना इंपॉर्टेंट है हीनयान और थेरावादा के स-, अ, कन-, उसमें, क-, कंटेक्स्ट में, कि we must not confuse, uh, with Hinayana and Theravada because these terms are not synonymous. Theravada Buddhism went to Sri Lanka during 3rd century BC when there was no Mahayana at all. Hinayana sects developed in India and had an existence independent from the form of Buddhism existed in Sri Lanka. Hinayana जो है वो इंडिया में ही रहा है और थेरावादा बाहर पहुँचा है and had an existence independent from the Buddhist existing in Sri Lanka. Today, uh, there is no Hinayana sect as such. कोई भी अपने आप को हीनयान नहीं कहता है, क्योंकि, uh, ऐसा वो बिलीव होने लगा था कि हीन का मतलब फिर लोग हमें छोटा समझेंगे, तो वो वर्ड उन्होंने छोड़ दिया और फिर यूनिवर्सली थेरावादा वर्ड सबके लिए यूज किया जाने लगा। तो अब दो सेक्ट रह गए, एक महायान और दूसरा थेरावादा। तो this is the way sects जो है वो सेग्रीगेट हुए। नाउ विल सी महायान और थेरावादा सेक्ट जो है इनमें, अ, क्या डिफरेंस और सिमिलैरिटीज हैं। तो सिमिलैरिटी जो है, शाक्य मुनि बुद्ध का नाम है शाक्य मुनि। शाक्य मुनि को बुद्ध टीचर मानते हैं, दोनों मानते हैं। फोर नोबल ट्रूथ दोनों मानते हैं, एट फोल्ड पाथ दोनों मानते हैं। कंसेप्चुअली सेक्ट्स में डिफरेंस नहीं होता है, डिफरेंस जो है वो बेसिक कंसेप्ट के बाद स्टार्ट होता है। तो एक है, अ, पटिक्का समुपद, एक कॉन्सेप्ट है बुद्धिज्म के अंदर, वो भी सेम है। They both rejected the idea of Brahma, Veda वगैरह, ये सब भी सेम रहेगा। फिर, अ, कुछ प-, वर्ड आए हैं समाधि, पन्ना, दुखा, अनत्ता, ये सब भी वर्ड जो हैं वो भी वहाँ पर सेम तरीके से लिए गए हैं। अब पॉइंट ऑफ डिफरेंस कहाँ पर डेवलप होते हैं, तो लेट्स अंडरस्टैंड। एक टर्म आती है बोधिसत्व। बोधिसत्व के पॉइंट पे थोड़ा डिफरेंस है। बोधिसत्व होता कौन है?
Bodhisattva is an ordinary person who takes up a course in his life that moves in the direction of Buddha. एक ऐसा ऑर्डिनरी इंसान जो ऐसे काम करता है जो बुद्ध की दिशा की तरफ जाते हैं, मतलब जो बुद्ध ने किया वैसी जिंदगी वो जीता है, उसे बोधिसत्व कहते हैं। Anyone who direct their attention to practice the way of life of Buddha is Bodhisattva. In non Mahayana Buddhism it usually refers to Maitreya. Maitreya, uh, the Buddha of the future, जो फ्यूचर में अपीयर होने वाले हैं उन्हें मैत्रेय कहते हैं और उन्हें ही बोधिसत्व कहा गया। कहां पर? नॉन महायान में। The Buddha of the future, historical Buddha Gautam prior to his enlightenment was Maitreya. Gautam Buddha जो है वो भी एनलाइटनमेंट से पहले मैत्रेय थे और उसके बाद वो बुद्ध हुए, अकॉर्डिंग to नॉन महायान। अब महायान जो है वो क्या मानते हैं? तो महायान जो है वो तीन टर्म यूज करते हैं, बोधिसत्व, प्रत्येक बुद्धयान और श्रावकयान। ये तीनों के भी अलग-अलग मीनिंग होते हैं महायान में। थेरावादा ट्रेडिशन के अंदर इन तीनों को ही बोधि माना गया। This three are considered as Bodhi. Mahayana जो रिलीजन है वहां पे बोधिसत्व जो हैं वो, अ, कुछ एकदम सेलेस्टियल बीइंग होते हैं, ऑर्डिनरी लोग नहीं होते हैं महायान में। तो ये थोड़ा सा, अ, डिफरेंस है। बोधिसत्व जो है वो सेलेस्टियल बीइंग होते हैं। महायान के अंदर अरहत नाम की टर्म का कभी यूज नहीं किया गया, जो कि थेरावादा में यूज किया गया है। तो अभी और आगे देखेंगे इनका डिफरेंस, अ, क्या होता है। ये दोनों स्कूल बोधिस के कॉन्सिडर, कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट करते हैं, है ना, और दोनों जो है बोधिसत्व को हाईएस्ट मानते हैं। तो बोधिसत्व जो है वही बोधि का फॉर्म है। Mahayana has created many mystical bodhisattvas, while the Theravada considered bodhisattva as a man among us. ये मैंने बताया कि सेलेस्टियल बीइंग को बोधिसत्व मानते हैं महायान, और थेरावादा मानते हैं कि ऑर्डिनरी आदमी ही बोधिसत्व होता है। फिर ये एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। Next will see the difference. Theravadas जो एक होमोजेनिक कम्युनिटी के, अ, मेंबर हैं, ये इस नोशन पर बिल्डअप है कि बुद्ध एक ह्यूमन बीइंग थे। यहाँ पे मिस्टिकल बुद्धास का कोई रोल नहीं है थेरावादा में। और महायान की जब मैं बात करूंगी तो ये सब कम्युनिटीज से मिलकर बना हुआ है और यहाँ पे मिस्टिकल बुद्धा का रोल होता है, ह्यूमन बीइंग नहीं होते बुद्ध। फिर, अ, जो, अ, थेरावादा है इनके स्क्रिप्चर्स लिखे गए हैं पाली में, पाली कैनॉन में। फिर, अ, महायान के जो स्क्रिप्चर है they evolved in many languages, बहुत सारी लैंग्वेजेस में आए हैं। और, अ, जैसे जैसे ट्रेडिशन जो है वो एशिया में मूव, मूव करती गई, लैंग्वेजेस वहाँ पे ऐड होती गई। थेरावादा जो है they seek deliverance from rebirth by eliminating craving and ignorance through self discipline. तो पर्सनल और सेल्फ डिसिप्लिन पे यहाँ एम्फेसाइज करते हैं। अ, महायान के अंदर teaching universalised as a number of classical Buddhist concepts, expanding religious option. Buddha was a spiritual presence. और ये लोग जो है पर्सनल चीजों पे ज्यादा बिलीव नहीं करते हैं। इनका ऐसा मानना है कि जो मिस्टिकल बीइंग्स हैं वही आपको, अ, दुनिया से तारेंगे, मतलब वो आपका निर्माण करवाएंगे। The model of the enlightened life is the arhat. तो जो आदमी एनलाइटन हो जाता है उसे अरहत कहा गया थेरावादा में। ये अरहत शब्द यहाँ नहीं आया क्योंकि ये पर्सनल एनलाइटनमेंट के बेस पे है। पर्सनली आदमी ने कुछ किया, अच्छे काम किए, सेल्फ डिसिप्लिन फॉलो किया, फिर उसका एनलाइटनमेंट हो गया, उसे अरहत कहा गया। यहाँ मिस्टिकल बीइंग्स में बिलीव है, इसलिए यहाँ पे अरहत शब्द का उपयोग नहीं होता है।
Arhat is nothing but a common man. और, अ, जो महायान की टीचिंग्स है, अ, they were further personified wisdom as a feminine principle and, uh, nirvana is ultimate goal in Theravada, believe to be permanent state of knowledge, freedom and peace. And they developed the concept of emptiness और शून्यता as a way of emphasize the futility of changing to anything at all. और एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस स्टैच्यूज में इसमें होता है कि थेरावादा बुद्धिज्म में बुद्ध की प्रतिमा नहीं बनाई जाती, वो लोग, अ, बुद्ध को, अ, एक अलग-अलग सिंबल्स के साथ दर्शाते हैं। एम्प्टी थ्रोन होता है, फिर ऐसे, अ, ट्री होता है, फिर, अ, धर्मचक्र होता है। तो इस तरीके के कुछ सिंबल्स हैं जो यूज किए गए बुद्ध को दिखाने के लिए। हाथी होता है, एलिफेंट भी बुद्ध को सिंबलाइज करता है। और महायान के अंदर बुद्ध की स्टेच्यूज बनाई गई हैं, ठीक है। तो this is the way Theravada और महायान में ये डिफरेंसेस हैं। बुद्धिज्म के स्प्रेड की अगर बात करें तो जो थेरावादा है, टीचिंग ऑफ एल्डर्स कहा जाता है क्योंकि पुराना धर्म है। महायान जो है वो बाद में आया, ग्रेट व्हीकल। तो यहाँ मैप पे आपको दिखाई देगा थेरावादा जो है, अ, देखिए ये साउथ ईस्ट एशिया में स्प्रेड हुआ। अ, दे, अ, devote lives to self enlightenment. तो ये इस वाले एरिया में जो बुद्धिज्म फॉलो होता है वो पर्सनल एनलाइटनमेंट में बिलीव करता है। और यहाँ पे बिलीव होता है कि मिस्टिकल बींग्स जो है वो दुनिया में इसलिए आते हैं ताकि वो दूसरों का एनलाइटनमेंट करा सकें। तो जो महायान है वो फैला है चाइना, जापान, अ, फिर Korea, Tibet. They believes in the contemporary Buddhas, they are enlightened beings rather than one person, incorporate teachings into daily life and helps others find enlightenment. तो दूसरों की एनलाइटनमेंट में, में मदद करने का काम कौन करते हैं? कंटेम्प्ररी बुद्धास, जो हम मिस्टिकल बुद्धास कह रहे हैं। बुद्ध के बहुत सारे फॉर्म इन्होंने माने हैं, अ, महायान बुद्धिज्म में। देखिए अब पेट्रोनेज वगैरह की बात करें, फर्स्ट काउंसिल हुई राजगृही में, अ, तो ये अजातशत्रु किंग थे, उन्होंने इसे पेट्रोनाइज किया और, अ, ये काउंसिल हुई। इसका क्या कंक्लूजन था कि Buddhist canon as it exist today was settled at this council and preserved as an oral tradition. फिर सेकंड काउंसिल होती है वैशाली में, थर्ड पाटलिपुत्र में, फोर्थ कश्मीर में। फोर्थ काउंसिल जो है थोड़ा सा हिस्ट्री में कंट्रोवर्शियल भी है, बट मैनी मैक्सिमम जो हिस्टोरिकल, अ, पीपल है इसी को बिलीव, अ, करके चलते हैं, कनिष्क वाली काउंसिल को। वसुमित्र इसमें प्रेसाइड कर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन संत जो है वो प्रिसाइड किए थे। तो वसुमित्र, मोगालीपुट्ट तिस्सा, सबकामी और महाकश्यप, चारों के नाम हमें याद रखने होते हैं। और फिर किसमें क्या-क्या हुआ था, चौथी काउंसिल में बुद्धिज्म डिवाइड हो गया था, तीसरी में अभिधम्म पिटका स्टैब्लिश हुए थे, और फिर उसके पहले, अ, जो चीजें हुई थी, अ, इसमें, अ, थ-, सेकेंड काउंसिल में। तो इस तरीके से ये सब स्टा-, फिनिश होता है। और अब हम चलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ बुद्धिज्म, जिसे हम कहते हैं मुद्र, अ, मुद्रा, बुद्ध की। बुद्ध की मुद्राओं के ऊपर, अ, हमें प्रीलिम्स में क्वेश्चन अपेयर हुए हैं पहले भी, मेंस में भी, अ, फ्यूचर में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बुद्ध की जितनी भी मुद्राएँ हैं, ऑलमोस्ट 8 या 9 मुद्राएँ होंगी जो हम स्टडी करेंगे।
तो बुद्ध की सारी मुद्राएं, उनके हाथ के गेस्चर्स वगैरह नोट करना और, अ, उन्हें जो है समझना कि क्या गेस्चर है। तो ये फोटो से आप, अ, मैच करते जाएंगे तो आपको गेस्चर जो है हमेशा याद रहेंगे। सबसे पहले अभय मुद्रा है, देखिए इसमें हाथ की स्थिति ऐसी होती है और अभय मुद्रा का मतलब क्या होता है कि जिसे किसी से डर नहीं लगता, तो फियरलेसनेस is अभय मुद्रा, तो ये इंपॉर्टेंट मुद्रा है। दूसरी होती है ध्यान मुद्रा। जब बुद्ध एक हाथ के ऊपर दूसरा हाथ करके इस तरीके से बैठते हैं तो इसे ध्यान मुद्रा कहते हैं। The, uh, mudra signifies meditation, concentration of good law and sangha, जो कि राइट कंसंट्रेशन हमें अष्टांगिका मार्ग का आठवां पार्ट था वो यहाँ पे सिंबलाइज किया गया है इस मुद्रा के थ्रू। फिर इसकी पोजीशन कैसी है, the four fingers resting on each other and the thumb facing upward towards one another diagonally. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सप्लेनेशन। तो एक्सप्लेनेशन को पिक्चर के साथ कनेक्ट करके हमें इसे देखना है और फिर इसे उसी तरीके से याद रखना है। तो आप देखिए जो थंब है वो डायगोनली एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहेंगे और चार उंगलियां एक दूसरे के ऊपर रहेंगी। This mudra is used in representation of the Shakyamuni Buddha, Amitabh Buddha. Sometimes the Dhyan mudra is used in certain representation of the Bhaisajyaguru as a medicine Buddha. एक, अ, बुद्ध है जिनके हाथ में कटोरा होता है कभी-कभी, तो ये जो है यहाँ पर वो एक बोल लेके बैठते हैं, तो वो भी एक मेडिसिन बुद्धा के रूप में माने जाते हैं, तो वो भी ध्यान मुद्रा के द्वारा रिप्रेजेंट किए जाते हैं। This is very important. भूमि स्पर्श मुद्रा 2012 के प्रीलिम्स के पेपर में पूछी गई है भूमि स्पर्श मुद्रा। भूमि स्पर्श का मतलब होता है calling the earth to witness the truth. Buddha जो है वो अर्थ से कह रहे हैं कि come and see the truth. Okay, this is the depiction. एक स्टोरी है कि, अ, जो मार एक पर्सन है बुद्ध की हिस्ट्री के अंदर, तो मार जो है एक डेमोन है, वो बुद्ध के ऊपर अटैक करता है और बुद्ध से कहता है कि अब आपके लिए कौन बोलेगा, now who is going to speak for you. तो बुद्ध कहते हैं कि the earth is going to speak for me. तो वो अपना राइट हैंड डाउन करते हैं और अर्थ को टच करते हैं कि the earth will speak for me. It was then Siddhartha Gautam realised enlightenment, और इसके बाद ही उन्हें एनलाइटनमेंट हुआ है। ठीक है, तो इसी पोजीशन में उनको एनलाइटनमेंट हुआ था। फिर, अ, इसका क्या है कि राइट हैंड यहाँ पे नीचे ऐसे डाउनवर्ड की तरफ आपका हा-, इनका हा-, पाम है और दूसरा जो लेफ्ट है वो इधर अंदर की तरफ है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये अर्थ को क्या कह रहे हैं और क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो मार को दिखाना चाहते हैं। तो दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, अर्थ एंड मार। दूसरा, अब एक चौथी मुद्रा आती है वरद मुद्रा। वरद मुद्रा देखिए, ये इसमें जो पाम है वो भी नीचे की तरफ है। भूमि स्पर्श में पाम, अ, डाउनवर्ड थी, इसमें जो पाम है वो ऊपर की साइड है। आप डिफरेंस समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ पे ये पाम डाउनवर्ड है, यहाँ पे पाम खुली हुई है, बाहर की तरफ है। तो यही डिफरेंस है सबसे बड़ा वरद मुद्रा और भूमि स्पर्श में। वरद मुद्रा ज्यादातर स्टैंडिंग बुद्धा में ही मिली है, कहीं कहीं पर ही ये सिटिंग बुद्धा में देखने को मिलती है। वरद मुद्रा क्या सिंबलाइज करती है? Compassion, sincerity and wish granting mudra. तो एक तो क्या सिंबलाइज करती है और कैसे बनाई जाती है, दो चीजें हमें याद रखनी है।
Express the energy of compassion, liberation and offering of acceptance. The hand is extended downward, palm is out. In India, Varad Mudra is used in images of Avalokiteshwar from Gupta Empire. Avalokiteshvara का मतलब है वो बुद्धा जो कि, अ, वो हो गए इनकारनेशन है विष्णु का, उसे अवलोकितेश्वर कहा गया है। वो बुद्ध जो भी हैं इसी मुद्रा में रिप्रेजेंट किए गए हैं गुप्त एम्पायर के अंदर। फिर आप देखिए, अ, कर्ण मुद्रा। कर्ण मुद्रा की जब बात करें तो Karan mudra express a very powerful energy with, uh, which negative energy is expelled. तो कर्ण मुद्रा के अंदर निगेटिव एनर्जी चली जाती है, पावरफुल एनर्जी यहाँ पे आती है। This hand gesture is called warding of the evil. Evil को खत्म करने, अ, के लिए इसे कहते हैं। ये हाथ की पोजीशन आप बहुत अच्छे से नोट कीजिए, ऐसे हैं। It is made raising the index and little finger, ये दोनों बाहर की तरफ निकली हुई हैं और जो सेकंड फिंगर है उसको थंब के साथ ऐसे जोड़ा गया है और तीसरी यहाँ पर इस तरीके से हवा में है। तो this is, uh, the form this mudra is made, हाथ से बनाई गई है और दूसरा जो हाथ है वो लेफ्ट हैंड यहाँ पर इस तरीके से रखा गया है। ये हो गई, अ, कर्ण मुद्रा। फिर है वज्र मुद्रा। वज्र मुद्रा जो है वो कॉन्फिडेंस की मुद्रा होती है। तो व-, कर्ण मुद्रा थी पावर की, वरद थी कंपैशन की और वज्र है कॉन्फिडेंस की। ये मुद्रा वज्र मुद्रा है ये वाली। तो वज्र मुद्रा, अ, कैसी, enclosing the erect four fingers of the left hand in the right fist. अब कौन सा हाथ कौन सी फिस्ट को लिए हुए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो left hand in the right fist, ये देखिए लेफ्ट हैंड की उंगली को ऐसे ऊपर लगा के फिर फोर फिंगर को राइट फिस्ट से हाथ में पकड़ा गया है और कर्ल डाउन कर दिया गया है पाम को। और, अ, ये क्या सिंबलाइज कर रहा है, तो कॉन्फिडेंस को ये सिंबलाइज करता है। Unity of five worldly elements को भी सिंबलाइज करता है। दो चीजें हैं, कॉन्फिडेंस और पाँच तत्वों का मिलन हो जाना। The Vajra Mudra transform ignorance into wisdom. The mudra stress the importance of knowledge in the spiritual world and is also known as mudra of supreme wisdom. इसको सुप्रीम विजडम की मुद्रा भी कहा गया है, वज्र मुद्रा को। नेक्स्ट देखते हैं मेन मुद्रास ऑफ बुद्धिज्म और कौन कौन सी है। वितर्क मुद्रा। वितर्क मुद्रा डिबेट की मुद्रा है, ये देखिए ये इस तरीके से। तो इस तरीके से एक, अ, फोर फिंगर और अंगूठा जो है दोनों को मिला के एक ओम शेप जैसा बनता है, वैसा बनाया गया है। और एक ये हाथ जो है ये दूसरा यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। इसमें, अ, ये भी एक चीज़ है कि कभी-कभी डबल वितर्क होती है, ये दोनों हाथ जो ऐसे हैं इसे डबल वितर्क मुद्रा कहा गया है। और ये जो है वो सिंबलाइज करती है डिस्कशंस को, debates, discussion, intellectual arguments and transmission of Buddhist teaching. तो जो गुरु और शिष्य के बीच में टीचिंग्स वगैरह होती है वो, अ, यहाँ पर इस तरीके से दिखाई गई है। फिर इसके बाद आती है धर्मचक्र मुद्रा। धर्मचक्र मुद्रा में हाथ की गेस्चर्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है बुद्ध की। धर्मचक्र का मतलब तो सबसे बड़ा हमें पता ही है कि कॉस्मिक ऑर्डर वहाँ से, अ, स्टार्ट हो गया बुद्धिज्म का। Hands are placed at the heart level with the thumbs and index finger forming circles. ये देखिए इस तरीके से, तो राइट हैंड, अ, पीछे की साइड है और लेफ्ट हैंड आगे की साइड है और इस तरीके से सर्कल बना रहे हैं। तो ये धर्मचक्र मुद्रा बहुत इंपॉर्टेंट मुद्रा है। फिर उत्तर बोधि एक मुद्रा है, दोनों हाथों को इस तरीके से मिलाकर बनाई गई है। All fingers are intertwined, the index fingers are extended and touch one another. देखिए इंडेक्स फिंगर एक दूसरे को टच करती है।
पॉइंटिंग टुवर्ड द स्काई, ये इंडेक्स फिंगर कहाँ पॉइंट कर रही है? स्काई की तरफ। Remaining fingers are crossed and folded down, ये फोल्ड डाउन कर दी गई है। Thumbs are crossed and folded और held next to each other. Clasped hands are held over the head और at the level of the chest, मतलब हेड तक भी हो सकते हैं और चेस्ट की, अ, लेवल के साइड पर रहते हैं। उत्तर बोधि मुद्रा जो है वो सुप्रीम एनलाइटनमेंट को सिम्बो-, अ, सिंबलाइज करती है, सुप्रीम एनलाइटनमेंट, ठीक है। हमने एक चीज देखी थी अभी, एनलाइटनमेंट की मुद्रा थी भूमि स्पर्श, और सुप्रीम एनलाइटनमेंट की मुद्रा है उत्तर बोधि। तो इस तरीके से नौ ये खत्म हो जाती है। यहाँ पर अलग-अलग हैंड के गेस्चर्स दिखाए गए हैं, तो आप इनको आराम से देखिए कि कैसे किस किस में कैसा हैंड है, जैसे उसको याद रखने का तरीका इन फोटो से आप उनको याद रखने की कोशिश करिए। ये सारी मुद्राएं जो है फोटो फॉर्म में, चार इंपॉर्टेंट मुद्राएं, अभय मुद्रा, ध्यान, भूमि स्पर्शन, धर्मचक्र। This is the end of the ancient Indian religions part 2 also, uh, where we saw the unorthodox religion Jainism and Buddhism. Thank you all for watching this lecture series and keep on commenting and viewing my lectures. Thank you very much.